आप सभी को नमस्कार। आज का वीडियो राजकीय विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों और प्रधानाचार्यों के ट्रांसफ़र से जुड़ा हुआ है। ट्रांसफ़र की पूरी प्रक्रिया आपको बताऊंगा, आवेदन करने से लेकर के ट्रांसफ़र लेटर जारी होने तक की एक एक जानकारी। हम बताएंगे कि ट्रांसफ़र के लिए आवेदन पत्र कैसे, कहां, कब फॉरवर्ड होगा, आपका आवेदन किस परिस्थिति में रिजेक्ट हो सकता है, सारी जानकारी दूंगा। इससे पहले आप सभी से गुजारिश करूंगा कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यह चैनल सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी करने वाले शिक्षकों कर्मचारियों के लिए बना है, जहां केवल सरकारी शिक्षकों कर्मचारियों से जुड़ी तमाम जानकारियां उपलब्ध कराई जाती हैं। आज का वीडियो अंत तक देखिएगा, तभी कुछ समझ में आएगा। विशेष सचिव uttar pradesh शासन madhyamik शिक्षा अनुभाग दो द्वारा 19 जून 2023 को जारी शासनादेश के बाद राजकीय विद्यालयों के शिक्षकों के ट्रांसफर की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। राजकीय madhyamik विद्यालयों के प्रधानाचार्य, प्रवक्ता, सहायक अध्यापक आदि के वार्षिक स्थानांतरण हेतु school शिक्षा महानिदेशक ने जो प्रस्ताव अपर मुख्य सचिव madhyamik शिक्षा विभाग uttar pradesh शासन को भेजा था, उस पर मुहर लग गई है। आप जानिए कि शिक्षा महानिदेशक द्वारा भेजे गए स्थानांतरण संबंधी उस प्रस्ताव में 1 सितंबर 2020 के शासनादेश के मुताबिक रिक्तियों के वर्गीकरण के आधार पर वर्ष 2023-24 में ऑनलाइन स्थानांतरण का संशोधित प्रस्ताव था। शासनादेश के मुताबिक राजकीय madhyamik विद्यालयों को कुल सात कैटेगरी में बांटा गया है, सात श्रेणियों में बांटा गया है। राजकीय विद्यालयों की जो पहली कैटेगरी बनाया गया है वह महत्वाकांक्षी जनपदों में स्थित विद्यालयों को रखा गया है। आइए महत्वाकांक्षी जनपदों के बारे में जान लें कि चित्रकूट, चंदौली, सोनभद्र, फतेहपुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती और बहराइच, ये आठ जिले अति महत्वाकांक्षी जनपदों में इनकी गणना होती है। राष्ट्रीय madhyamik शिक्षा अभियान के विद्यालयों को श्रेणी दो में रखा गया है। राजकीय विद्यालयों का जो तीसरा श्रेणी बनाया गया है उसमें विभिन्न जनपदों के पंडित दीनदयाल उपाध्याय मॉडल school को रखा गया है। जो चौथी श्रेणी बनाई गई है उसमें राजकीय अभिनव विद्यालयों को शामिल किया गया है। आइए अब बताता हूँ पांचवी श्रेणी के किस तरह के स्कूलों को रखा गया है। जनपदों के तहसील, जो सदर तहसील होता है उसको छोड़कर बाकी जितने तहसील मुख्यालय हैं वहाँ से दो किलोमीटर के बाहर के जो विद्यालय हैं उन्हें श्रेणी पाँच में रखा गया है।
मेरठ, आगरा, वाराणसी, कानपुर और प्रयागराज इन पाँच जनपदों को छोड़कर बाकी जनपदों के जिला मुख्यालय से आठ किलोमीटर की दूरी के भीतर आने वाले स्कूलों को श्रेणी छः में रखा गया है, जबकि मेरठ, आगरा, वाराणसी, कानपुर और और प्रयागराज इन पाँच जनपदों के जिला मुख्यालय से पाँच किलोमीटर की दूरी के भीतर आने वाले स्कूलों को श्रेणी सात में रखा गया है। इस शासनादेश में यह भी कहा गया है कि स्थानांतरण के लिए जो कि संपूर्ण रिक्ति पदों का विवरण एनआईसी द्वारा विकसित वेबसाइट पर प्रदर्शित न होकर के केवल जनपद के विषयवार रिक्त पदों के विद्यालयों का नाम ही प्रदर्शित किया जाएगा। इस प्रस्ताव में जो सबसे बड़ी बात है वह आप सभी को जानना चाहिए। 31 मार्च 2020 के पश्चात जितने भी प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक, वाइस प्रिंसिपल, शिक्षक, प्रवक्ता जो भी हैं, उनकी अगर नियुक्ति 31 मार्च 2020 के बाद हुई है तो वह ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे, वे आवेदन नहीं कर सकेंगे। इसके अतिरिक्त यह कहा गया है कि राजकीय बालिका इंटर कॉलेज, राजकीय बालिका हाई school के लिए केवल महिला संवर्ग की अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकती है, यानी जो पुरुष संवर्ग का कोई शिक्षक है वह राजकीय बालिका इंटर कॉलेज या राजकीय बालिका हाई school में आवेदन नहीं कर पाएंगे। इससे यह भी स्पष्ट हो जाता है कि महिला संवर्ग की शिक्षिका बालिका और बालक दोनों तरह के स्कूलों में ट्रांसफ़र के लिए आवेदन कर सकती हैं। इस शासनादेश के मुताबिक स्थानांतरण के लिए इच्छुक शिक्षक वरीयता क्रम में पांच स्कूलों का विकल्प चुन सकते हैं। आप ये जानिए कि पांच जिले नहीं चुनना है, पांच स्कूलों का विकल्प देना है। एक खास बात आप सभी को जानना होगा कि लखनऊ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर में जो तैनात शिक्षक हैं, इनके अलावा जो श्रेणी सात में विद्यालय, जो श्रेणी सात के विद्यालय हैं, उनके जो शिक्षक हैं दूसरे जनपदों में स्थानांतरण के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अन्य जनपदों में जो तैनात शिक्षक हैं वे लखनऊ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर और श्रेणी सात के जो जिले हैं वहाँ पे विद्यालयों के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे, वहाँ ट्रांसफ़र के लिए वे अपना आवेदन पत्र नहीं दे सकते हैं। अब मैं बात करूंगा स्थानांतरण हेतु जो मानक गुणांक तैयार किए जाएंगे उसके संदर्भ में आप यह जानिए कि अगर शिक्षक कैंसर से पीड़ित है, एच I V AIDS से पीड़ित है, किडनी लीवर के गंभीर रोग से ग्रस्त है, तो वह शिक्षक किसी प्रतिष्ठित चिकित्सालय जैसे एम्स, पीजीआई या फिर राज्य के जो मेडिकल कॉलेज हैं, मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी प्रमाण पत्र अगर वे प्रस्तुत करते हैं तो उन्हें 50 नंबर का गुणांक देय होगा।
अगर किसी शिक्षक के पति, पत्नी या बच्चे किसी दुर्घटना में शारीरिक रूप से अपंग हो गए हैं या उनके पति, पत्नी, बच्चे कैंसर से पीड़ित हैं या किडनी लीवर से पीड़ित हैं, तो वह शिक्षक किसी प्रतिष्ठित चिकित्सालय जैसे एम्स, पीजीआई या फिर राज्य के मेडिकल कॉलेज, मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी प्रमाण पत्र अगर प्रस्तुत करता है तो उनको भी 50 नंबर का गुणांक देय होगा। यदि पति पत्नी शासकीय सेवा में है या अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों में कार्यरत हैं, महाविद्यालयों में हैं, या बेसिक शिक्षा विभाग चाहे बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन जो कार्यरत हैं, एक ही जनपद, नगर या स्थान पर ट्रांसफ़र करने के लिए, ट्रांसफ़र लेने के लिए उन्हें 30 अंक का गुणांक प्राप्त होगा। इसके लिए सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र उन्हें देना पड़ेगा। जिनका गत वर्ष, जिनका गत बोर्ड का परिणाम यानी 2023 बोर्ड परीक्षा में शत प्रतिशत परीक्षा फल रहा है, तो ऐसे शिक्षकों को 25 अंक का गुणांक प्राप्त होगा। इसके लिए उन्हें प्रधानाचार्य और जिला विद्यालय निरीक्षक यानी DIOS द्वारा जारी प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा। ऐसे शिक्षक जिनकी आयु 31 मार्च 2020 को 58 इयर्स पूरा हो चुका है, ऐसे शिक्षकों को भी 20 नंबर देय होगा। इसके अतिरिक्त शिक्षक की प्रथम नियुक्ति की तिथि से 10 वर्ष की सेवा के बाद प्रत्येक वर्ष की सेवा पर एक अंक दिया जाएगा और ऐसा अधिकतम 20 अंक उन्हें मिल सकेगा। इन्हीं निर्धारित मानकों के आधार पर जो अधिक गुणांक प्राप्त करने वाला आवेदक होगा उसको ट्रांसफर में प्रेफरेंस दिया जाएगा, यानी वरीयता दिया जाएगा। अगर मान लीजिए एक ही पद है और एक से अधिक आवेदक हैं, तो ऐसे परिस्थिति में जो अधिक आयु वाला शिक्षक होगा उसे ट्रांसफर में वरीयता दी जाएगी। लेकिन इस ट्रांसफर पॉलिसी में कुछ तकनीकी पेच है जिसे आप सभी को जानना चाहिए। बहुत सारे शिक्षक तो इस तकनीकी कारणों से आवेदन ही नहीं कर पाएंगे, ट्रांसफर लेना तो दूर की बात है। इसमें यह कहा गया है कि प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक या इंचार्ज प्रिंसिपल हेडमास्टर को छोड़कर प्रत्येक हाई school में कम से कम 4 सहायक अध्यापक होना चाहिए और इंटर कॉलेज स्तर के विद्यालयों में प्रधानाचार्य या इंचार्ज को छोड़कर वहां कम से कम 3 लेक्चरर होने चाहिए और 4 सहायक अध्यापक होने चाहिए। इससे ज़्यादा संख्या होने पर ही शिक्षकों का आवेदन पत्र फॉरवर्ड किया जाएगा। यह कम मामूली पेच नहीं है।
प्रदेश के अधिकतर राजकीय विद्यालयों में शिक्षकों की भारी कमी है, खासकर रमसा वाले स्कूलों में। वहाँ तो कहीं एक शिक्षक है तो कहीं दो, कहीं तीन। इसका मतलब साफ है कि वहाँ के शिक्षक तो फिर आवेदन ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शिक्षकों की कमी के कारण उनका आवेदन फॉरवर्ड होगा ही नहीं। सिर्फ यही पेंच नहीं है, और भी पेंच हैं जो आप सबको बताना चाहूँगा। इसमें यह कहा गया है कि शिक्षक या शिक्षिका का आवेदन तभी अग्रसारित किया जाएगा जब तीन वर्षों का औसत परीक्षा फल साठ फीसदी से ऊपर होगा। हालांकि अगर आप आठ महत्वाकांक्षी जनपदों में जाने के लिए अगर आवेदन करेंगे या बुंदेलखंड के जनपदों में जाने के लिए आवेदन करेंगे या प्रदेश के जो घोषित सौ आकांक्षी विकास खंड हैं, अगर वहां आप जाने के लिए आवेदन करेंगे तो तीन वर्षों का औसत जो साठ फीसदी परीक्षा फल की शर्त है उससे छूट मिल जाएगी आपको। ट्रांसफ़र में कितनी जटिलता है अभी और बताता हूँ। किसी भी school में अधिकतम दस फीसदी से अधिक आवेदन फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा। हाँ, जहाँ पाँच से दस तक शिक्षक हैं वहाँ एक शिक्षक का आवेदन फॉरवर्ड किया जा सकता है। मतलब साफ है कि किसी विद्यालय में पाँच से चौदह तक शिक्षक होंगे, वहाँ से एक शिक्षक का ट्रांसफ़र हो सकता है। जहाँ पंद्रह से चौबीस शिक्षक हैं वहाँ दो शिक्षकों का ट्रांसफ़र हो सकता है। जहाँ पच्चीस से चौंतीस शिक्षक हैं वहाँ से तीन शिक्षकों का ट्रांसफ़र हो सकता है। अपने संवर्ग में सीनियर मोस्ट टीचर के एप्लीकेशन को ही फॉरवर्ड किया जाएगा। आइए अब बात करें प्रधानाचार्य प्रधानाध्यापक के ट्रांसफ़र से जुड़ी जटिलताओं के बारे में। प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल का आवेदन तभी फॉरवर्ड होगा जब उनके विद्यालय में कम से कम तीन प्रवक्ता और चार सहायक अध्यापक होंगे। वर्ष उन्नीस बीस से आज तक छात्रों के नामांकन संख्या में औसतन पंद्रह फीसदी बढ़ोतरी हुई हो और तीन वर्षों का औसत परीक्षाफल साठ फीसदी से ज़्यादा हो, तभी आप ट्रांसफ़र के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर ट्रांसफ़र के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो याद रखें कि आपकी अंतिम तीन साल की गोपनीय रिपोर्ट उत्कृष्ट कैटेगरी की होनी चाहिए और आपके खिलाफ किसी तरह की कोई भी अनुशासनात्मक कार्यवाही न चल रही हो। अगर डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग चल रही है तब आप आवेदन नहीं कर सकेंगे। और एक बात और जानिए कि इस ट्रांसफ़र के लिए आपको किसी तरह का यात्रा भत्ता या अन्य जो भी भत्ता देय होता है वो आपको नहीं मिलेगा, आपको खुद निजी व्यय करना होगा।
और यह ऐसा इसलिए है क्योंकि यह ट्रांसफ़र शासन अपनी मर्जी से पोस्टिंग इसमें नहीं आपको देगा, बल्कि आपकी चॉइस के हिसाब से ट्रांसफ़र दे रही है। एक बात और, अगर आपकी नियुक्ति नई है ना, न्यू अपॉइंटेड आप टीचर हैं, तो अगर आपके शैक्षिक अभिलेखों का सत्यापन अभी तक नहीं हुआ है तो आवेदन करने के बाद भी आपका आवेदन फॉरवर्ड नहीं होगा। साथ ही आवेदन उन्हीं का फॉरवर्ड होगा जिनका वेतन राजकोष यानी ट्रेजरी से प्राप्त हो रहा है। अब आइए एक खास जानकारी कुछ दे दूं आपको कि अगर आप ट्रांसफ़र के लिए एलिजिबल हैं तो आप 23 जून से 25 जून के बीच आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आपको एनआईसी द्वारा विकसित वेब, वेबसाइट U P S E C G T T U P S D C dot G O V dot in पर जाना होगा आपको, और वेबसाइट खोलते ही वेब पेज पर आपको लिखा मिलेगा madhyamik शिक्षा ऑनलाइन स्थानांतरण प्रणाली 2023। आप जो भी ऑनलाइन आवेदन करेंगे वह दो चरणों में होगा। पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, इसके लिए आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, उसके बाद आपको एक ओटीपी जाएगा। ध्यान रहे कि एक मोबाइल नंबर से केवल एक ही आवेदन किया जा सकेगा। अगर आपने आवेदन फॉर्म में किसी तरह की कोई गलती त्रुटि कर दिया है तो उसे संशोधित नहीं किया जा सकता है। फिर आप क्या करेंगे, आप दूसरे मोबाइल नंबर से पुनः दोबारा रजिस्ट्रेशन करेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि ऑनलाइन आवेदन दो चरणों में करना है। पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और आप उस रजिस्ट्रेशन में भरे गए विवरण को प्रिंट कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर को सुरक्षित आप रख लेंगे। हालांकि आपके मोबाइल नंबर पे भी एक एसएमएस आएगा जिस पर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा होगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद दूसरे चरण में आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा और लॉगिन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जिसे कंप्यूटर पर डालकर जब आप सबमिट करेंगे तो आवेदन फॉर्म कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखने लगेगा। यहाँ आपको नियुक्ति का पद नाम से लेकर के अपने माता-पिता का नाम, परमानेंट एड्रेस से लेकर के वैवाहिक स्थिति, पति-पत्नी के सेवा में होने संबंधी जानकारी, उनके विभाग का नाम आदि लिखना होगा। जो भी आप वेटेज लेना चाहेंगे सारी जानकारी आपको वहाँ भरना होगा। यहीं आपको पांच विद्यालयों की चॉइस भी भरनी है। सहायक अध्यापक पद के गणित विज्ञान विषय के जो शिक्षक हैं ट्रांसफ़र के लिए गणित या विज्ञान विषय में से कोई भी एक विषय का आप विकल्प दे सकते हैं, जबकि सामान्य विषय के जो सहायक अध्यापक हैं ट्रांसफ़र के लिए सामाजिक विज्ञान का विकल्प भर सकेंगे।
आप जो भी एंट्री करें वह भली भांति चेक कर लें, क्योंकि फाइनल सबमिट करने के बाद कोई भी संशोधन आप नहीं कर पाएंगे। आपको यहाँ अपना एक पहचान पत्र अपलोड करना होगा और यह पहचान पत्र पीडीएफ फॉर्मेट में ही अपलोड करना होगा, जो अधिकतम 50 केबी में होना चाहिए। साथ ही आपको अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर भी अपलोड करना होगा, जो जेपीजी या जेईपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और यह अधिकतम 20 केबी में होना चाहिए। ध्यान रहे कि आप 23 जून से 25 जून तक ही आप आवेदन कर पाएंगे। आप फाइनल सबमिट किए गए आवेदन पत्र का तीन प्रति में प्रिंट ले लेंगे। एक प्रति विद्यालय के प्रधानाचार्य के पास जमा होगा, दूसरा जिला विद्यालय निरीक्षक यानी डीआईओएस कार्यालय के पास जमा होगा और तीसरा आपके पास स्वयं होना चाहिए। जो प्रति आप डीआईएस को भेजेंगे, आप उसे अपने school के प्रधानाचार्य से संस्तुति के साथ फॉरवर्ड करा लेंगे, तभी वह डीआईएस के पास जमा होगा। और ये कब तक जमा करना है? 25 जून तक। एक बात ध्यान रखें कि जब भी आप इसको डीआईएस कार्यालय में जमा करेंगे उसकी रसीद जरूर ले लें। 26 जून को जिला विद्यालय निरीक्षक उस फॉर्म को ऑनलाइन एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर फाइनल लॉक करेंगे। 27 जून को यही काम अपर शिक्षा निदेशक राजकीय द्वारा किया जाएगा और 30 जून को अपर शिक्षा निदेशक के डिजिटल सिग्नेचर से ट्रांसफ़र का आदेश पत्र जारी हो जाएगा। ये था राजकीय विद्यालयों के शिक्षकों के ट्रांसफ़र से रिलेटेड वीडियो। अभी भी अगर कोई प्रश्न आपके दिमाग में चल रहा है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। अब मुझे इजाज़त दें, धन्यवाद।